नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। दोस्तों, ये वीडियो मैं लेकर आई हूँ ट्वेल्थ क्लास के PAINTING सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए और इस वीडियो में वो पढ़ेंगे उनका समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र पर लास्ट छापा चित्र, जिसका नाम है आदमी, औरत और वृक्ष, और इसके छापाकार का नाम है के लक्ष्मा गौड़। दोस्तों, इससे पहले जो इस चैप्टर पर और वीडियोस मैं बना चुकी हूँ उसका लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगी, तो प्लीज़ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उन वीडियो को भी ज़रूर देख लें। तो शुरू करते हैं। बेटा, ये है आपका चित्र आदमी, औरत और वृक्ष। तो सबसे पहले आप इस चित्र को देख लीजिए, ये है वृक्ष और यहाँ पर आदमी और औरत। ये एक बाग का दृश्य बेटा प्रतीत हो रहा है यहाँ पर, जहाँ पर दो, एक पुरुष है और एक महिला है, वो बैठे हुए हैं और आपस में एक दूसरे को निहार रहे हैं। दोनों आंखों में आंखें डालकर एक दूसरे से बातें करने का प्रयास कर रहे हैं। तो ऐसा लगता है जैसे ये इन दोनों की फर्स्ट मीटिंग है। तो इसी चित्र को एक बार हम यहाँ पर देख लेते हैं। आदमी, औरत और वृक्ष चित्र के चित्रकार का नाम है के लक्ष्मा गौड़ और ये चित्र भी कागज पर बना है। 1980 से 1989 के बीच इसको इस चित्रकार ने बनाया है और जो ये चित्र है वो समकालीन आधुनिक दौर का ही है। एचिंग और एक्वाटिंग, एक्वाटिंट पद्धति में ये वाला चित्र बना है और राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। तो अभी इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो इस छापा चित्र को के लक्ष्मा गौड़ ने बनाया 1980 से 90 के बीच। मोव पेपर पर एचिंग एक्वाटिंट विधि से इसको चित्रित किया और उनके द्वारा बनाए गए छापा चित्रों में से ये उत्कृष्ट कृति है, यानी कि सुंदर कृति है। इन्होंने विभिन्न रंगों के संयोजन से वृक्षों को दिखाया है, उनकी डालियों को व पत्तों को चित्रित किया है। वृक्ष के नीचे एक सुसज्जित मतलब सजी हुई महिला बैठी हुई है, साड़ी व ब्लाउज पहने हुए दिखाई गई है। उसके बाल जूड़े की शक्ल में पीछे की ओर बंधे हुए हैं, दोनों हाथ आगे की ओर एक के ऊपर एक यानी एक दूसरे के ऊपर रखे हुए हैं। पास ही तीन वृक्षों के नीचे एक युवा पुरुष भी बैठा हुआ दिखाई देता है। दोनों एक दूसरे को हसरत भरी नजरों से देख रहे हैं, जो कि स्त्री पुरुष के बीच स्वाभाविक आकर्षण का प्रदर्शन यहाँ पर चित्रकार ने किया है। जहाँ पर वो बैठे हुए हैं चारों ओर छोटे फूलों वाले पौधे हैं। उनकी पत्तियों को कलाकार ने बारीकी से चित्रित किया है। ऊपर की ओर तीन वृक्ष के तने, डालियां व पत्तियां जिस तरह से आलिंगनबद्ध होते दिखाए गए हैं, उसी तरह की अनुभूति उस स्त्री व पुरुष के बीच हिलोरे लेती दिखाई पड़ रही है। हालांकि इन्हें मर्यादा की सीमा में समेटे हुए चित्रकार ने चित्रित किया है, फिर भी हृदय में उठ रहे संवेगों को उनके चेहरों, चेहरे व आंखों के भावों से स्पष्ट किया जा सकता है।
तो बेटा अब जान लेते हैं कि के लक्ष्मा गौड़ कौन है। तो इनका जन्म 1940 में आंध्र प्रदेश के निजामाबाद निजामपुर में हुआ। आधुनिक भारत के मुद्रण चित्रकारों में से, यानी कि मुद्रण चित्रकार मतलब छापा चित्रकार, आप कंफ्यूज नहीं होंगे, मुद्रण का अर्थ छापा ही होता है। तो छापा चित्रकार में से एक हैं ये, और इन्होंने government college art and architecture Hyderabad से डिप्लोमा किया और उसके बाद आ गई ये महाराज सयाजी राव विश्वविद्यालय बड़ौदा से पोस्ट डिप्लोमा करने। कुछ समय तक इन्होंने हैदराबाद विश्वविद्यालय में परफॉर्मिंग आर्ट तथा फाइन आर्ट में अध्यापन यानी कि पढ़ाया भी। ये अपने चित्रों के माध्यम से प्रकृति, मनुष्य, पशु पक्षी तथा वनस्पति के बीच निरंतर चलने वाले सह संबंधों का संदेश देते रहते हैं, जो कि सहज रूप में इनके बीच सदियों से कायम है और आगे भी रहेगा। तो बेटा ये था आपका चैप्टर नंबर थर्टीन, समकालीन आधुनिक भारतीय कलाकारों के छापा चित्र। तो ये वाला चैप्टर यहाँ पर इसी छापा चित्र के साथ मैं समाप्त कर रही हूँ। आशा करती हूँ बेटा आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें अगर आपको किसी तरह की कोई दिक्कत है, समस्या है, वीडियो में कुछ समझ नहीं आया है या कौन सी वीडियो आप और ज़्यादा जल्दी से देखना चाहते हो। और बेटा मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करना मत भूलना।